नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल क्रिकेट में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करने वाले हैं जनरल मैथ्स के बारे में, वो भी RPSC फ़र्स्ट ग्रेड 2022 एग्ज़ाम को लेकर, ठीक है। अगर आप सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम दे रहे हैं मैथ्स से तो ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद है, वो रहने वाला है। इसके अलावा अगर रीट की तैयारी भी आप साइंस मैथ्स से कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए भी फ़ायदेमंद है, वो रहेगा, ठीक है। लेकिन पर्टिकुलर मैं बना रहा हूँ ये वीडियो RPSC फ़र्स्ट ग्रेड के लिए, वो भी इसलिए क्योंकि मैंने देखा है जो लास्ट टाइम वैकेंसी आई थी 2018 की, उसमें आर्ट्स वाले स्टूडेंट हैं वो, ये जो टोटल क्वेश्चन आते हैं मैथ्स के, लगभग मैथ्स और रीजनिंग की मैं बात करूँ तो लगभग 12 क्वेश्चन वो आने चाहिए थे, है ना, 2018 में। लेकिन अगर आपने पेपर देखा है, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको देखना चाहिए पेपर आपको आरपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो तीन पेपर हुए थे लास्ट टाइम आपने देखा होगा कि सभी सब्जेक्ट को तीन जो भाग है उसके अंदर डिवाइड कर दिया था, पार्ट ए है, पार्ट बी है, पार्ट सी है। तो तीन पेपर हुए थे फर्स्ट ग्रेड के पहले पेपर है ना, जीके के अंदर। तो जीके में आपने देखा होगा कि मैथ से प्लस रीजनिंग में दोनों की बात कर रहा हूँ, दोनों के अंदर दस क्वेश्चन ही आए थे, जबकि आने कितने चाहिए थे, बारह आने चाहिए थे। चार क्वेश्चन आपके हिंदी के आते हैं, चार क्वेश्चन आपके इंग्लिश के आते हैं। लेकिन 2018 में यहाँ पे एक क्वेश्चन बढ़ गया, यहाँ पे एक क्वेश्चन बढ़ गया, मतलब ये हिंदी के भी पाँच क्वेश्चन वो आए थे और इंग्लिश के भी पाँच क्वेश्चन वो आए थे। और जो मैथ्स और रीजनिंग के बारह क्वेश्चन आने चाहिए थे, लेकिन आए कितने, यहाँ पे ये दस ही संख्या है वो हो गई, ठीक है। लेकिन इन दस में भी आठ से स्टूडेंट है वो ये दस क्वेश्चन वो छोड़ देते हैं, दस ये छोड़ देते हैं, प्लस में पाँच वो इंग्लिश वाले रह जाते हैं, क्योंकि जिसके इंग्लिश नहीं होती, मैंने देखा है पर्टिकुलर वो इंग्लिश वाले क्वेश्चन भी छोड़ देते हैं। इसके अलावा साइंस के भी पाँच क्वेश्चन आते हैं, पाँच क्वेश्चन वो भी छोड़ देते हैं ना। तो टोटल मिला के जो आपका पेपर होता है पिछहत्तर नंबर का, जिसमें से आपने बीस क्वेश्चन वो छोड़ दिए। फिर ये भारी कब पड़ता है, जब आपका नंबर नहीं आता, आप एक नंबर से रह जाते हैं, दो नंबर से रह जाते हैं, पाँच नंबर से, दस नंबर से, मतलब हो सकता है कि जिसके मैथ से दूर दूर से रिश्ता है वो नहीं रहा, लेकिन जो दस क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें से अगर आप मेरी क्लास देखेंगे एकदम बढ़िया से मैं करवाऊंगा आपको, एकदम बेसिक से और एकदम आसान भाषा में, है ना, अपनी जो मारवाड़ी भाषा है ना उसके अंदर हम करेंगे, तो दस क्वेश्चन आने हैं, उसमें से कम से कम आप आराम से पाँच या छः क्वेश्चन तो कर सकते हैं। ये तो आसान आते हैं, स्टेटिक्स के क्वेश्चन है वो बहुत आसान होते हैं, उसमें आप आराम से कर जाएंगे। इसके अलावा नंबर सिस्टम है वो भी बहुत आसान है, वो भी आप आराम से कर जाएंगे। और अगर इजी क्वेश्चन आया तो वो जो सरफेस एरिया वहाँ से भी आपका क्वेश्चन है वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो आर्ट्स वाले स्टूडेंट हैं वो ज़रूर देखें, और जो साइंस बैकग्राउंड से हैं उनको तो देखना ही है, अगर वीडियो देखेंगे तो उनको फिर अलग से पढ़ने की ज़रूरत है वो नहीं होगी, ठीक है। एकदम बेसिक से करेंगे, आसान भाषा में करेंगे। और लगभग पंद्रह नंबर मैंने क्यों लिखे हैं, क्योंकि अगर आपके मैथ्स क्लियर है ना, मैथ्स आपकी क्लियर है, स्टेटिक्स आपकी क्लियर है, तो आप जो रीजनिंग के चार क्वेश्चन आते हैं उसमें भी आपका स्कोर है वो अच्छा होगा, ठीक है। अगर आपने मैथ्स अच्छे से कर ली तो जो रीजनिंग के चार क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग के भी तीन या चार क्वेश्चन आते हैं आप, ठीक है। इनका मतलब कोई फिक्स रेशियो है नहीं, रीजनिंग के तीन भी आ सकते हैं, चार भी आ सकते हैं। अब स्टेटिक्स के क्वेश्चन पहले तो क्या होता था, जब बारह क्वेश्चन आते थे तो स्टेटिक्स के भी चार क्वेश्चन थे और मैथ्स के भी चार क्वेश्चन थे और रीजनिंग के भी चार क्वेश्चन थे, ठीक है, ये तीन सब्जेक्ट थे। लेकिन जब से दस क्वेश्चन हुए हैं तो फिर ये एक क्वेश्चन है वो यहाँ से मतलब रीजनिंग से भी कम हो सकता है, एक क्वेश्चन है वो स्टेटिक्स से भी कम हो सकता है और एक क्वेश्चन है वो मैथ्स से भी कम हो सकता है। तो कहीं ना कहीं मतलब तीन तीन भी आ सकते हैं, लेकिन टोटल है वो क्वेश्चन मैथ्स और रीजनिंग के दस क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। अगर आपकी मैथ्स अच्छी होगी तो फिर रीजनिंग अपने आप अच्छी हो जाएगी। इस बार आपको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है क्योंकि कंपटीशन वो बहुत बढ़ रहा है। तो यहाँ से अगर आपने चार पाँच क्वेश्चन वो निकाल लिए तो फिर औरों से बहुत आगे वो निकल जाएँगे, ठीक है। अब थोड़ा सा discussion कर लेते हैं सिलेबस के ऊपर भी। अगर आप सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम या फ़र्स्ट ग्रेड की एग्ज़ाम मैथ्स से दे रहे हैं तो ये हमारा पेड कोर्स है, चल रहा है। अगर आपकी इच्छा है तो ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी जो न्यू बुक स्टार्ट हुई है बीजगणित और त्रिविम निर्देशांक ज्यामिति, इसी बुक के साथ हमने सदिश को भी शुरू किया है, ठीक है। उन दोनों की फीस है वो ग्यारह सौ रुपये, लगभग सात से आठ क्लास हमारी हो चुकी हैं, ठीक है। तो जिसको भी ज्वाइन करना वो कर सकता है। इसके अलावा बात करते हैं, ये देखिए, ये है फ़र्स्ट ग्रेड का सिलेबस आपका मैथ्स का। तो इसमें ये देखिए नेचुरल नंबर है, रेशनल नंबर है, इरेशनल नंबर है। तो ये इंग्लिश का सिलेबस है, हम हिंदी वाली बात कर लेते हैं, हिंदी वाला आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। ये देखिए स्टेटिक्स का तो बहुत छोटा सा जो सिलेबस है और इसमें से अगर जो भी तीन क्वेश्चन आते हैं या फिर चार क्वेश्चन आते हैं, ये आराम से आपके सही हो जाएँगे, ठीक है। ये तो आराम से हो जाएँगे। इसके अलावा जो ये मेंसुरेशन है, यहाँ से भी अगर कोई ईजी क्वेश्चन आया वो आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। और ये पूरा सिलेबस है, ये बहुत आसान है। अगर यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आएगा वो आपका गलत नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट गलत नहीं होगा। अगर आपको नॉर्मल जोड़ बाकी गुना भाग आ रहे हैं तो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं आते हैं तो वो भी हम सीख लेंगे, ओके। क्लास भी मैं बता दूँ, हमारा ये पूरा पूरा ये टारगेट है कि 20 तारीख से हमारी क्लास है वो शुरू हो जाए। माँ सरस्वती का वार आप सबको है, गुरुवार से हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। ये जो बेसिक मैथ है इसको, ये देखिए हिंदी में आप सिलेबस देखेंगे तो ये देखिए अगर आपके पास है नहीं तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट वो ले सकते हैं, ठीक है। ये देखिए स्टेटिक्स के अंदर देखेंगे तो डेटा का संग्रह है, डेटा की प्रस्तुति है, डेटा का चित्रमय प्रतिनिधित्व है, केंद्रीय प्रवृत्ति के हैं और माध्य है, मोड है, अवर्गीकृत और समूहीकृत डेटा का ये देखिए माध्यिका है, ठीक है। बहुत आसान है, आराम से कर लेंगे। इसके अंदर देखेंगे तो ये देखिए प्राकृतिक परिमेय अपरिमेय संख्या हैं, वास्तविक संख्या है उसका दशमलव प्रसार है, वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएँ हैं, घातांकों के नियम है, परिमेय संख्या है उसका दशमलव प्रसार है, एक बहुपद के शून्य हैं और एक बहुपद के शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध है, बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम, दो चरों वाले रैखिक समीकरणों के युग्म को हल करने की बीजीय विधियाँ। बहुत आसान है, गारंटी देता हूँ यहाँ से जो भी क्वेश्चन आएगा और यहाँ से जो भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है, वो आपका गलत नहीं होगा। अगर आपको बिल्कुल भी मैथ नहीं आ रही है तो भी आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। यहाँ से हो सकता है क्योंकि अब थोड़ा सा अगर घुमा के पूछ ले तो फिर आप नहीं कर पाएंगे। मैं साफ साफ बोल रहा हूँ, आपको ये नहीं बोल रहा कि हाँ मेरे से पढ़ लेंगे तो आपके दस में से दस हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप मैथ से बैकग्राउंड से हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके दस में से दस हो जाएंगे। लेकिन अगर आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं और आपको बिल्कुल भी मैथ आपने नहीं पढ़ी है, टेंथ तक भी आपने मतलब ये है कि बस दसवीं पास की और पीछा छूट जाए इससे, है ना, अगर वो स्टूडेंट हैं तो भी गारंटी है कि यहाँ से अगर जो भी क्वेश्चन आएगा और यहाँ से आएगा वो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन इसको भी हम एकदम आसान से करेंगे, एकदम एकदम सामान्य भाषा में करेंगे और अगर कोई ईजी आए वो हमारा सही हो जाए, ठीक है। इसी प्रकार से मैं आपको बताऊंगा, ओके। इसके अलावा अब ये तो बात हो गई हमारी फ़र्स्ट ग्रेड की। अगर आप फ़र्स्ट ग्रेड से संबंधित तैयारी करना है तो आपको यहीं पर वीडियो छोड़ देना है। मैंने आपको क्लास बता दी है, बीस तारीख से क्लास है वो शुरू हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर ज़्यादा स्टूडेंट जुड़े तो आपको पीडीएफ फाइल भी वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। और क्लास आपको बीस तारीख से हम स्टार्ट कर देंगे, सौ परसेंट स्टार्ट है वो कर देंगे, ओके। टाइम आपको बता दिया जाएगा बीस तारीख से। तो ये देखिए, अब बात करते हैं सेकंड ग्रेड की, क्योंकि सेकंड ग्रेड का हमारा पेड कोर्स तो चल ही रहा है ग्यारहवीं और बारहवीं का। अब नाइन्थ और टेंथ से, नाइन्थ और टेंथ से अगर आप सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा लगभग नाइन्थ और टेंथ वाली जो क्लास है इसमें से लगभग दस से बारह क्वेश्चन वो पूछे जाते हैं, ठीक है। जो हम फ़र्स्ट ग्रेड की देख रहे हैं सिलेबस वही आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। ये देखिए टोटल नंबर सिस्टम वापस से यहाँ पे आ गया। फिर ये प्लेन ज्योमेट्री ये ऐसा कैसा आपको दे रखा है, ठीक है। और ये देखिए सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, तो लगभग सिलेबस सेम ही है, ठीक है। लगभग सिलेबस है वो सेम ही है, जो अलग है वो मैं आपको बाद में करवा दूंगा। जैसे ही हमारा फ़र्स्ट ग्रेड का कंप्लीट होगा उसके बाद जो भी टॉपिक रह जाएगा वो आपको कंप्लीट सिलेबस वो करवाया जाएगा, ठीक है। नाइन्थ और टेंथ, और यहाँ से भी क्या करते हैं बच्चे, मैंने देखा है नौवीं और दसवीं ये सोच के छोड़ देते हैं कि ये तो हमको आता है, ठीक है। और फिर एग्ज़ाम में पता चलता है कि हाँ हम जो सोच रहे थे वो गलत सोच रहे थे, हमको नहीं आता है, ठीक है। तो आपको ये गड़बड़ है वो नहीं करनी है, आपको पढ़ना है। हाँ एक बार अगर आप वीडियो बढ़िया से देख लेंगे तो फिर आपको ज़्यादा मतलब इसमें बहुत ज़्यादा माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं है। आपके आराम से दस से जो बारह क्वेश्चन आने आराम से सही हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि इतना ज़्यादा हार्ड लेवल इनका आता नहीं है, आराम से आसानी से कर पाएंगे आप। लेकिन अगर आपका थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ होगा तभी तो आप करेंगे, अब बिना पढ़े कैसे होगा, ठीक है। तो आपको देख लेना है पूरी, हम सेम टू सेम सिलेबस है हमारा। अगर आपके पास हिंदी का नहीं है तो हिंदी का भी आप देख सकते हैं। ये देखिए संख्या पद्धति है, रेखाएं और कोण है, त्रिभुज है। तो इसमें अगर आपने रीट की तैयारी की थी, है ना, रीट की अगर आपने तैयारी की थी तो लगभग टॉपिक आपके रीट के अंदर थे। ये देखिए दो चरों वाले रैखिक समीकरण था, बहुपद था, है ना, और ये वर्तीय जीवाएं थी, समांतर चतुर्भुज था, त्रिभुज था, रेखा और कोण था। ये सिर्फ संख्या पद्धति है वो नहीं था, ठीक है। तो हम सबसे पहले नंबर सिस्टम ही शुरू कर रहे हैं, तो वहाँ से आप देख लेना। और फिर आपकी इच्छा हो तो आप आगे देख सकते हैं। अगर आपने रीट की तैयारी की है तो फिर जो आपके रीट के नोट्स हैं वो आप पढ़ लें, आपका नाइन्थ और टेंथ का वहाँ से कंप्लीट क्लियर है वो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा सिलेबस से संबंधित वीडियो था। अब बीस तारीख से आपको क्लास वो मिल जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ेंगे तो आपको पीडीएफ फाइल भी प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। वरना मेरी तो यही राय रहेगी, हर बार यही कहता हूँ मैं, पेड कोर्स के अंदर भी मैंने किसी को पीडीएफ फाइल वो नहीं दी थी, ठीक है। क्योंकि पीडीएफ फाइल देने पे बच्चे वो निठले हो जाते हैं, खुद के नोट्स वो नहीं बनाते हैं। अब जब तक नोट्स नहीं बनाएंगे तब तक समझ में नहीं आता है, ठीक है। नोट्स बनाएंगे तो थोड़ा बहुत आराम से जो भी आपको चीज़ समझ में नहीं आ रही है खुद लिखेंगे, हाथ से लिखेंगे तो वो चीज़ें वो समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं बीस तारीख को कोर्स के साथ, है ना। पहला लेक्चर हमारा रहने वाला है नंबर सिस्टम का।
और उम्मीद करता हूँ आपको एकदम बढ़िया से मैं समझा पाऊँगा और जो भी क्वेश्चन आपके आएंगे वो हंड्रेड परसेंट सही हो जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।